घलो फ्रेंड वल्कम तो exploring things around दोस्तो अभी हम आ गए हैं अपने hotel जुनागर में हम आ चुके हैं-hole click में हमने check-in कर लिया है तो अभी मैं आपको room tour भी कराऊंगी तो यह hotel click hai hotel click का reception केУल दोस्तो हम आ गए हैं जुनागरidor में हमने होटल क्लिक में चेक-इन कर लिया है हमारा रूम नंबर है 106 यानी 106 दोस्तों अब मैं आपको अपना रूम टूर कराने जा रही हूं रूम मुझे बहुत ही अच्छा लगा बहुत ही अच्छा है सारी फसिल्टीज दी हुई है इन लोगों ने और यह है हमारा इंट्री यहा लोगों ने टॉवल दिया है शौवर है वह बहुत क्लीन है बहुत ही अच्छा है बातरूम अब आपको नद्वा Custom यह देखिए रूम कुछ इस तरह का रूम है कुई साइज बैड है अच्छा खासा इस्पेसियस है रूम है बेट के दोनों तरफ इस तरह से टेवल दी हुई है सामने एक सुन्दर सी पेंटिंग लगी है यहां पर टीबी लगी हुई है यहां पर कैटल दिया हुआ है चाय तो आप पानी दरम करके चाय अपना बना सकते हैं चाय बनाने का सामान है कौफी बनाने का सामान है वाटर बॉटल है यह सारी चीजे दी हुई है बहुत ही अच्छा रूम है क्लीन है हाईजीन का ध्यान रखा गया है सबसे अच्छी चीज यह है बाकी इनों ने जो जरूरी चीजे होती है उन्हें भी दी है हेलो फ्रेंग्स और यह यहां पर कबर्ड भी है जिसमें हम अपना सामान रख सकते हैं एक्शली बस आज रात ह है जामनगर के लिए जामनगर से हमारी फ्लाइट है और हां फॉर्थ फ्लोर पर स्विमिंग पूल और जिम भी है अगर मुझे टाइम मिलता है क्योंकि अभी हम अम्बा माता का दर्शन करने के लिए जा रहे हैं अभी हम अम्बा माता का दर्शन करने के लिए जा रहे हैं तो अगर मुझे टाइम मिलता है तो मैं ट्राइ करूंगी कि आपको वो एरिया भी दिखा दूँ अधर्वाइज अभी रूम टूर हो गया है तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब थैंक्यू फ्रेंड्स यह वोग दोस्तों जैसा कि आप देख रहे है इस समय हम है क्लिक होटल में जुनागड के क्लिक होटल में वहां का स्विमिंग पूल हम लोग इंजॉय कर रहे हैं यह देखिए गौरी और उसके डैडी पानी में है और मैं वीडियो पनाने के लिए बाहर निकली हुई हूई हुई